हेलो फ्रेंड्स तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Gmail id को परमानेंटली डिलीट कैसे कर सकते हैं। दोस्तों Gmail id को डिलीट करने के लिए आपको जीमेल वाला बॉक्स यहाँ पे आपको खोज लेना है, उस बॉक्स पे क्लिक करना है।
उसके बाद ऊपर में लोगो देखने को मिलता है, उस लोगो पे क्लिक करना है। लोगो पे क्लिक करने के बाद इस तरह इंटरफेस खुलेगा तो आपके पास एक से ज़्यादा Gmail id होगा तो नीचे में शो करेगा। तो आपको जिस भी Gmail id को डिलीट करना है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पे मैनेज your Google account दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है।
उसके
उसके बाद आगे यहाँ पे डाटा एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस डाटा एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस खुलता है। तो नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा डिलीट your Google account,
तो इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड डाल देना है, जो आपका ये चैनल का पासवर्ड है Gmail id का। या पासवर्ड याद नहीं है तो यहाँ से फॉरगेट भी कर सकते हैं। तो पासवर्ड डाल देने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड your data लिखा हुआ है, तो आपका जो भी इस Gmail id में डाटा सेव किया होगा उसको आप यहाँ से डिलीट करने से पहले डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं नीचे। तो यहाँ पे नीचे आना, नीचे आने के बाद यहाँ पे दो बॉक्स देखने को मिलता है। दोनों बॉक्स में आपको क्या करना है, टिक लगा देना है और टिक लगाने के बाद आपको डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। जैसे कि नीचे में साइड में देख रहा है उस डिलीट अकाउंट पे क्लिक करना है। इस तरह का आ जाएगा। उसके बाद your Google account and all its data have been deleted, यानी कि आपका जो अकाउंट है डिलीट हो चुका है। और रिकवर करना चाहते हैं तो फिर से अपना आईडी पासवर्ड डाल करके आप 24 घंटे के अंदर में रिकवर कर सकते हैं। 24 घंटे के बाद आप लॉगिन करेंगे तो आपका आईडी दोबारा नहीं आएगा। तो इस प्रकार से आप डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे वीडियो देखने के लिए।